दोस्तों नमस्कार। दोस्तों ज्योतिष और शास्त्रों के अनुसार निम्न बातों को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। नंबर एक, आपको कहीं पर भी थूकने की आदत है तो यह निश्चित है कि आपको यश सम्मान मिल भी जाता है तो टिक नहीं पाएगा। सदा हाथ धोने के स्थान में ही यह काम करें, यश मान सम्मान में अभिवृद्धि होगी। नंबर दो, कभी अपनी जूठी थाली या बर्तन उसी स्थान पर न छोड़ें जहां आप खा रहे थे। यदि आप ऐसा करते हैं तो सफलता स्थायी रूप से नहीं मिलती। ऐसे लोगों को मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है और यश कम मिलता है। यदि जूठे बर्तन सही जगह रखते हैं तो चंद्रमा और शनि आपका सम्मान करते हैं। मानसिक शांति बढ़कर अड़चनें दूर होती हैं। नंबर तीन, घर आए मेहमान को स्वच्छ पानी जरूर पिलाएं। इससे राहु प्रसन्न होते हैं। उनके घर पर राहु का प्रभाव नहीं पड़ता तथा अचानक आने वाले कष्ट नहीं आते। नंबर चार, घर के पौधों को परिवार का सदस्य माने। नियमित रूप से पौधों का ध्यान रखते हैं, उन्हें उत्तेजना व बेचैनी जैसी परेशानियों से निजात मिलती है। नंबर पाँच, जो लोग बाहर से घर में आकर जूते चप्पल व मौजे इधर उधर फेंक देते हैं, उन्हें शत्रु या उनसे जलने वाले बड़ा परेशान करते हैं। जूते चप्पल को नियत स्थान पर रखें, आपकी प्रतिष्ठा सदा ही बनी रहेगी। नंबर छह, सुबह सोकर उठने के पश्चात सदा बिस्तर की सिलवटें दूर करें। चादर, तकिया, कंबल उचित जगह रखें। पहने हुए कपड़ों को भी बिस्तर पर न फेंकें। ऐसा करने से राहु और शनि खराब रहेंगे। इससे आपकी दिनचर्या भी व्यवस्थित नहीं रहेगी। ऐसे लोग खुद परेशान रहते हैं और दूसरों को भी परेशान करते हैं। यह निश्चित मानकर चलें कि आपका जीवन आश्चर्यजनक रूप से सुंदर होता चला जाएगा। नंबर सात, पैरों को नहाते समय अच्छी तरह धोएं। जब भी बाहर से घर में आएं, पैर और मुंह जरूर धोएं। इससे आपका चिड़चिड़ापन कम होगा, दिमाग को शक्ति मिलेगी, क्रोध की ज्वाला कम होने लगेगी, आनंद बढ़ता जाएगा, यह तय समझो। नंबर आठ, जब घर पर आए कुछ न कुछ लेकर जाने से लक्ष्मी प्रसन्न होती है, नकारात्मकता खत्म होती है, निराशा नहीं घेरती, घर में बरकत बनी रहती है। तात्पर्य यह है कि सुख समृद्धि बढ़ती है, घर के सदस्य की तरक्की होती रहती है। नंबर नौ, खाने के बाद जूठन बिल्कुल न छोड़ें, जितनी जरूरत है उतना ही लें, या समझो तय कर लें कि इससे पैसे की कमी कभी नहीं होगी, अन्यथा नौ ग्रहों के खराब होने का खतरा बना रहता है, होते काम रुकने लगेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका ये वीडियो देखने के लिए।